नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z Process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आप न्यू आधार कार्ड बनवाए हैं और उसका आधार पर्ची किसी प्रकार से खो जाता है तो आप किस प्रकार से आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको डाउनलोड करना है तो इस वीडियो के लास्ट तक आपको बने रहना है, क्योंकि इस वीडियो में बतलाने वाला हूं बिना आधार पर्ची के आधार कार्ड को एक चुटकी में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले अपना किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में आपको टाइप करना है UIDAI। उसके बाद सर्च के बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है UIDAI, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों, एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा, रेट रिव्यू लोस्ट, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस प्रकार का एक पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो पहला ऑप्शन जो है कि अगर आप आधार नंबर पता करना चाहते हैं तो पहला वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप इनरोलमेंट आईडी पता करना चाहते हैं तो सेकेंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। और दोस्तों, अभी तक आपका आधार कार्ड नहीं बना होगा तो आधार नंबर को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपका आधार नंबर नहीं बताएगा और नहीं आप स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले जो कि इनरोलमेंट आईडी को सिलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद आपको क्या करना होगा, इस बॉक्स में अपना नाम को इस बॉक्स में टाइप कर देना। और दोस्तों, इस बॉक्स में आपको मोबाइल नंबर और नाम मोबाइल नंबर टाइप करना होगा, जो आप आधार कार्ड बनाते समय दिए थे उस मोबाइल नंबर को इस बॉक्स में टाइप कर देना है। और अगर मोबाइल नंबर एक हो गया या फिर बंद है तो सबसे पहले फिर आपको एक ऑप्शन और मिल जाता है, यहाँ पे आप ईमेल आईडी को डाल सकते हैं। जो आप आधार कार्ड बनाते समय ईमेल आईडी दिए होंगे उस ईमेल आईडी को इस बॉक्स में टाइप कर लेना है। और उसके बाद इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप कर लेना है और उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, जो भी आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स में टाइप कर लेना है। तो चलिए हम ओटीपी को टाइप कर लेते हैं इस बॉक्स में और उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों इस प्रकार से आपका एनरोलमेंट आईडी जो कि देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों इसको आपको स्क्रीनशॉट कर लेना है। तो चलिए मैं स्क्रीनशॉट कर लेते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि एनरोलमेंट आईडी नंबर से आधार कार्ड को किस प्रकार से हम डाउनलोड करें। तो सबसे पहले आपको होम पेज पर चले आना होगा और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा डाउनलोड आधार, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आधार कार्ड का न्यू ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और उसके बाद इस प्रकार से नीचे आते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा डाउनलोड आधार, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों सबसे पहले जो कि आपको एनरोलमेंट आईडी नंबर पता हो गया तो आपको क्या करना होगा, सेकेंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है और सिलेक्ट करने के बाद इस बॉक्स में अपना एनरोलमेंट आईडी नंबर को टाइप कर लेना है और उसके बाद इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप कर देना है और उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों जो भी आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक था उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड कर दिया गया है और उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स में टाइप कर देना है। और एक ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा do you want a mask Aadhaar. तो दोस्तों इस बॉक्स पे आपको टिक आउट नहीं करना है। अगर टिक आउट करके डाउनलोड करते हैं तो कुछ आधार नंबर को हाइड कर दिया जाएगा, यानी छुपा दिया जाएगा। तो इस बॉक्स को आपको टिक आउट नहीं करना है। उसके बाद वेरीफाई एंड डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों इस प्रकार से आपका आधार कार्ड जो कि डाउनलोड हो जाता है और यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल जाएगा your Aadhaar card has been successfully download. और उसके बाद इस प्रकार से नीचे आते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपका आधार कार्ड यहाँ पे देखिए डाउनलोड हो गया। तो इस पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए पीडीएफ में पासवर्ड लगा हुआ है। तो पासवर्ड में आपको क्या टाइप करना है, अपना नाम का चार अक्षर कैपिटल में आपको यहाँ पे डाल देना है और उसके बाद जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है उसका ईयर्स को आपको डाल देना और स्पेस देने की कोई जरूरत नहीं है। और उसके बाद ओपन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और इस प्रकार से आपका आधार कार्ड देखने के लिए आपको मिल जाएगा। और इस आधार कार्ड को गैलरी में डाउनलोड करने के लिए थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा डाउनलोड, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप आधार कार्ड को गैलरी में डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से बिना आधार पर्ची के आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं घर बैठे अपने मोबाइल से। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।